नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इलेक्ट्रिकल की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो देखो क्वेश्चन नंबर वन क्या है, ये कम्यूटेटर is used for, हम कम्यूटेटर को क्यों यूज करते हैं? Option number A converting alternating current AC to DC, या option number two converting direct current to AC, या कंट्रोल द स्पीड, स्पीड को कंट्रोल करने के लिए, option number D reduces the sparking. तो देखो जो हमारा कम्यूटेटर होता है वो स्पेशली डीसी मशीन में यूज किया जाता है, क्योंकि ये जो कम्यूटेटर है ये ऑल्टरनेटिंग करंट को करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करता है। तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका आंसर, कम्यूटेटर का answer option number A. Then देखो question number two, the function of the transformer, जो ट्रांसफार्मर होता है उसका फंक्शन क्या होता है, वो कौन, कौन सा काम करता है इनमें से। देखो option number A increase the current, current का वैल्यू इंक्रीज करता है, चेंजेस द फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी का वैल्यू चेंज करता है, इंक्रीज या डिक्रीज द वोल्टेज, वोल्टेज का वैल्यू इंक्रीज करता है या डिक्रीज करता है, और option number D change the power. तो देखो जो ट्रांसफार्मर होता है उसमें फ्रीक्वेंसी और पावर ये दोनों कांस्टेंट रहता है, कभी भी चेंज नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर बी है चेंजेस द फ्रीक्वेंसी, ये नहीं होगा, चेंज द पावर ये भी नहीं होगा, क्योंकि फ्रीक्वेंसी और पावर ट्रांसफार्मर में कांस्टेंट रहता है। उसके बाद ऑप्शन नंबर है इंक्रीज द करंट, ये भी नहीं होगा। देखो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी इंक्रीज और डिक्रीज द वोल्टेज। जब हम स्टेप अप ट्रांसफार्मर को यूज करते हैं किस लिए, क्योंकि वोल्टेज को इंक्रीज करने के लिए, और जब हम स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज करते हैं वोल्टेज को डाउन करने के लिए, तो इसीलिए इंक्रीज और डिक्रीज द वोल्टेज ये किसका काम होता है, ट्रांसफार्मर का काम होता है। तो ये ऑप्शन नंबर टू का आंसर है C. Then question number three, the deterrence difference between the rotor speed and stator rotating speed of a magnetic field is called. देखो जो मोटर होता है, मोटर में स्टार एक रोटर होता है, उसके ऊपर स्टार्टर होता है, रोटर का अपना स्पीड होता है, मान लो रोटर का स्पीड है एन एस और ऊपर में होता है स्टार्टर, इसका स्पीड मान लो, सॉरी स्टार्टर का स्पीड एन एस और रोटर का स्पीड एन आर, तो इसका स्पीड और इसका स्पीड डिफरेंस का को हम क्या कहते हैं, N S minus N R. N S क्या है, इसका स्टार्टर का स्पीड और रोटर का स्पीड एन आर, तो इसके डिफरेंस को हम क्या कहते हैं ना, इसको हम कहते हैं स्लिप कहते हैं। तो स्लिप इक्वल टू क्या होता है ना, the difference between the rotor speed and stator speed को हम क्या कहते हैं, स्लिप कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए होगा इसका आंसर। उसके बाद देखो question number four, the purpose of capacitor in a fan. हम फैन में कैपेसिटर को क्यों यूज करते हैं? देखो जो हमारे घर में हमें जो पावर मिलता है वो सिंगल फेज का पावर होता है, लेकिन सिंगल फेज में रोटेटिंग पावर घुमाने की पावर नहीं होता है, घुमाने के लिए डबल फेज होता, जरूरी होता है। तो इसीलिए जो सिंगल फेज हमें घर से मिलता है, सिंगल फेज पावर, उसको कैपेसिटर कनेक्शन करने से क्या होता है ना, सिंगल फेज को वो स्प्लिट करता है, डबल फेज में स्प्लिट करता है, जिससे ये फैन घूमता है। तो इसका आंसर क्या होगा ना, फेज स्प्लिट करता है, जो कैपेसिटर होता है फैन में वो फेज को स्प्लिट करता है। तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका आंसर।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, the energy produced by one K G uranium. देखो वन के जी यूरेनियम में जितना कितना एनर्जी प्रोड्यूस होता है equal to that burning of two thousand quintal coal, sorry इधर कोल होगा, कोल या two thousand three hundred quintal coal या two hundred seven hundred quintal coal कोयले या three thousand coal quintal coal. तो देखो जो हमारा हाइड्रो पावर प्लांट होता है वो पानी से चलता है, बिजली बनता है। जो थर्मल पावर प्लांट होता है वो कोयले से बिजली बनता है, और जो न्यूक्लियर पावर प्लांट होता है वो यूरेनियम से बिजली बनाता है। तो देखो जो यूरेनियम न्यूक्लियर पावर प्लांट में एक के जी यूरेनियम से जितना कितना पावर बिजली बनेगा। तो देखो जब हम थर्मल पावर प्लांट में मीन्स two thousand seven hundred quintal कोयले को बर्निंग करने से जितना पावर मिलेगा उतना पावर सिर्फ वन के जी यूरेनियम को न्यूक्लियर थर्मल थर्मल प्लांट से उतना ही पावर हमें बिजली मिलता है। तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका आंसर। मीन्स वन के जी यूरेनियम को न्यूक्लियर प्लांट पावर प्लांट में जितना बिजली प्रोड्यूस करता है उतना ही प्रोड्यूस थर्मल पावर प्लांट में two thousand seven hundred quintal कोयले को बर्निंग करने से उतना पावर मिलता है। तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका आंसर। उसके बाद question number six, an alternating current can not be measured by a DC ammeter. देखो जो एमीटर होता है, एमीटर का काम क्या होता है, करंट को मेजर करना। तो जो डीसी एमीटर होता है वो सिर्फ डीसी करंट को मेजर करता है। तो डीसी एमीटर में अगर हम एसी करंट को मेजर करेंगे तो मेजर कर होगा या नहीं होगा, क्योंकि नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि average value of AC on over cycle is zero. देखो जो एसी होता है उसका वेव फॉर्म कुछ ऐसा ही होता है, ये होता है, ये पॉजिटिव वेव हाफ साइकिल या नेगेटिव हाफ साइकिल, और दोनों को मिलाएंगे, ये पॉजिटिव मान लो प्लस फाइव और माइनस फाइव कितना होगा, जीरो होगा। ऐसे ये प्लस टेन ये माइनस टेन, तो एवरेज वैल्यू कितना होता है, जीरो होता है। तो इसीलिए डीसी एमीटर में अगर हम एसी करंट को मेजर करेंगे, अल्टरनेटिव करंट को मेजर करेंगे, तो हमेशा ही वैल्यू कितना आएगा, जीरो आएगा, क्योंकि option number C average value of AC over one cycle, एक साइकिल में एक पॉजिटिव एक नेगेटिव को मिलाकर एक साइकिल बनता है, कितना होगा, जीरो होगा। तो इसीलिए इसका आंसर होगा option number third I. Then next question देखो, question number seven, the time period of direct direct current. देखो डीसी किसे कहते हैं, ये डीसी का वेव फॉर्म है और ये हमारा एसी का वेव फॉर्म है। तो ये जो डीसी है इसका टाइम पीरियड इक्वल टू क्या होगा, देखो time period equal to one by frequency, one by F. DC का फ्रीक्वेंसी क्या है, ये स्ट्रेट लाइन है, इसमें कोई फ्रीक्वेंसी नहीं है, फ्रीक्वेंसी इक्वल टू क्या है, जीरो है डीसी में। और एसी में हमारा इंडिया में फ्रीक्वेंसी कितना होता है, फिफ्टी हर्ट्ज होता है, लेकिन डीसी में जीरो होता है। तो अगर हम T equal to one by F होता है equal to one by zero, one by zero का वैल्यू क्या होता है, इन्फानाइट होता है। तो इसका आंसर होगा option number one, the time period of direct current is infinite. Very very important question. तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।